नमस्कार दोस्तों, PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं रामलाल रैकवार, प्रवक्ता राजनीति विज्ञान, PAHALWAN GURUDEEN विधि महाविद्यालय पनारी ललितपुर। आज हम नागरिक के विषय में अध्ययन करेंगे। नागरिक का अर्थ, नागरिक की परिभाषाएँ एवं नागरिकों के प्रकार के विषय में जानकारी करेंगे। तो पहला शब्द है नागरिक। नागरिक अंग्रेजी शब्द के सिटीजन शब्द का हिंदी रूपांतर है। नागरिक का शाब्दिक अर्थ नगर का निवासी होता है, परंतु वर्तमान समय में नागरिक शब्द व्यापक अर्थ में लिया जाता है। वर्तमान समय में नागरिक राज्य का सदस्य होता है, चाहे वह नगर का रहने वाला हो अथवा ग्राम का निवासी हो। उसे राज्य से कुछ अधिकार प्राप्त होते हैं और राज्य के प्रति कुछ कर्तव्यों का पालन करना पड़ता है। इस प्रकार नागरिक संगठित समाज का वह सदस्य होता है जो राज्य से कुछ सुविधाओं को प्राप्त करने का अधिकारी है और कुछ कर्तव्यों द्वारा समाज से बंधा हुआ है। इसलिए नागरिक केवल ऐसे व्यक्तियों को कहा जाता है जिन्हें राज्य की ओर से नागरिक एवं राजनीतिक अधिकार प्रदान किए गए हों और वे उस राज्य के प्रति विशेष भक्ति रखते हों। नागरिक की परिभाषाएँ। प्राचीन यूनानी विचारक अरस्तु ने नागरिक की परिभाषा देते हुए कहा है कि एक नागरिक वह है जिसने राज्य के शासन में कुछ भाग लिया हो और जो राज्य द्वारा प्रदत्त किए गए सम्मान का उपभोग कर सके। इसी प्रकार लास्की के शब्दों में नागरिक केवल सभ्य समाज का एक सदस्य ही नहीं है, वरन वह कुछ कर्तव्यों का यांत्रिक रूप से पालन करने वाला और आज्ञाओं को बुद्धिमत्तापूर्ण ग्रहण करने वाला भी है। इसी क्रम में गेटल ने परिभाषा दी है। उन्होंने कहा है कि नागरिक समाज के वे सदस्य हैं जो कुछ कर्तव्यों द्वारा समाज से बंधे रहते हैं, जो उसके प्रभुत्व को मानते हैं और उससे समान रूप से लाभ उठाते हैं। इस प्रकार परिभाषाओं के अध्ययन से स्पष्ट होता है कि नागरिक वह व्यक्ति है जो किसी राज्य का सदस्य है तथा जिसे सामाजिक एवं राजनीतिक अधिकार प्राप्त हैं और वह राज्य के प्रति अपने कर्तव्यों का पालन करता है। नागरिक के लक्षण या जो नागरिक के अंदर जो विशेषताएँ हैं, हम विशेषताओं का अध्ययन करेंगे। तो जो नागरिक की जो पहली विशेषता है वह राज्य का सदस्य हो।
दूसरी, वह राज्य की सीमा के अंदर रहता हो, चाहे वह नगर निवासी हो अथवा कोई ग्राम का रहने वाला हो। तीसरी जो विशेषता है, उसे सभी सामाजिक तथा राजनीतिक अधिकार प्राप्त हों। अगली विशेषता, उसका उद्देश्य व्यक्तिगत तथा सामूहिक हितों की रक्षा करना हो। पांचवी विशेषता में है, वह राज्य की संप्रभुता को स्वीकार करता हो और राज्य में पूर्ण निष्ठा एवं भक्तिभाव रखता हो। और अंत में अगली विशेषता में उसे मताधिकार प्राप्त हो। इस प्रकार से जी नागरिक की विशेषताएँ। हम अध्ययन करेंगे नागरिकों के प्रकार। नागरिकों के प्रकार में है, किसी भी प्रकार के राज्य में चार प्रकार के नागरिक पाए जाते हैं। पहला, अल्पवयस्क नागरिक। एक निश्चित आयु से कम आयु के व्यक्ति अल्पवयस्क नागरिक कहलाते हैं। इन्हें मताधिकार प्राप्त नहीं होता है। भारत में 18 वर्ष से कम उम्र के व्यक्ति इसी श्रेणी में आते हैं। नागरिकों के प्रकार में दूसरा प्रकार वयस्क नागरिक। जिन व्यक्तियों को मताधिकार प्राप्त होता है उन्हें वयस्क मताधि नागरिक कहते हैं। भारत में 18 वर्ष या इसके ऊपर आयु वर्ग के लोग इसी श्रेणी में आते हैं। अगला जो नागरिक का प्रकार है, नागरिकता प्राप्त नागरिक। इन्हें देशीयकृत नागरिक भी कहा जाता है। ये विदेशी होते हुए भी इन्हें कुछ निश्चित शर्तों को पूरा करने के पश्चात नागरिकता प्राप्त हो जाती है। और चौथे प्रकार का जो नागरिक है, मताधिकार रहित वयस्क नागरिक। ऐसे व्यक्ति जो वयस्कता की स्थिति निश्चित आयु प्राप्त किए होते हैं, किंतु किन्हीं विशेष कारणों से उन्हें मतदान का अधिकार प्राप्त नहीं होता। इस श्रेणी में पागल, दिवालिया, सेना से भागे हुए व्यक्ति आदि आते हैं। इन्हें अनागरिक भी कहा जाता है। तो आज के जो नागरिक के अध्ययन के संबंध में हमने नागरिक का अर्थ, परिभाषा एवं उनकी विशेषताओं और प्रकारों का अध्ययन किया। धन्यवाद।